Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to do revision of class 5th English for periodic test 2. KV में PT-2 अभी विंटर ब्रेक के बाद शेड्यूल्ड है आप सभी के। सो, एक क्विक रिविजनल वीडियो है ये आपकी, बाकी तो डिटेल में सभी चैप्टर्स की NCERT reading, explanation and question answers plus worksheet plus quizzes मैं आपको कराती ही हूँ। सभी चैप्टर्स के अवेलेबल है, अगर आप डिटेल में करना चाहे तो वो देख लो। लेकिन एक बार एग्जाम से पहले जल्दी से अगर आपको सभी चैप्टर को रिवाइज करना है तो उसके लिए आप ये वीडियो देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बहुत सारे सेक्शंस आपके इसमें होते हैं वैसे तो इंग्लिश में, जैसे कि रीडिंग होगा, एक पैसेज आपको दिया जाएगा, उससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, फिर आपके कुछ चैप्टर से क्वेश्चंस होते हैं, कुछ ग्रामर पोर्शन होता है, और अगर अभी रेगुलर स्कूल होते तो क्रिएटिव राइटिंग होता है, जहाँ पर आपके अगर किसी स्कूल में डिस्क्रिप्टिव हो रहा है तो वहाँ पर क्रिएटिव राइटिंग आपको दिया जाएगा। तो इसको दो तरीके से मैंने डिवाइड किया है। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ एनसीईआरटी के जो बुक्स के क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको कवर करेंगे और ग्रामर की, क्योंकि फिफ्थ क्लास में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके ग्रामर के। ग्रामर के जो टॉपिक हैं उनकी एक वीडियो मैं अलग से बनाऊंगी, थर्ड फोर्थ फिफ्थ के लिए कंबाइंड वीडियो होगी वो, उसमें टॉपिक्स आपको बता दिया जाएगा कौन सा थर्ड का है, कौन सा फोर्थ का और कौन सा फिफ्थ का। ओके, तो ये फर्स्ट वीडियो है जिसमें हम सिर्फ एनसीईआरटी के बुक के जो चैप्टर्स हैं उनके क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं। सबसे पहले तो मैं आपको सिलेबस दिखा देती हूँ कितने चैप्टर्स आ रहे हैं। अक्टूबर टू दिसंबर का जो सिलेबस होता है केवी में स्प्लिट अप आपका, वो PT-2 में आता है। तो ये देखिए, ये चैप्टर्स हैं आपके the talkative barber, topsy turvy land, Gulliver's travel, nobody's friend, the little bully, sing a song of people. Okay, तो सबसे पहले इन चैप्टर के एनसीईआरटी से जो एमसीक्यू है, जो क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगी वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की फॉर्म में होंगे। इसमें one two three, three poems हैं and one two three, three chapters हैं। और उसमें भी अगर देखा जाए तो I think chapters तीनों ही काफ़ी सारे क्वेश्चंस इनसे बन सकते हैं, स्पेशली गुलिवर्स ट्रैवल, उसमें काफ़ी क्वेश्चन है। लिटिल बुली में भी बहुत, अ, अ, काफ़ी ऐसी, ऐसे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जो आपने चैप्टर अगर अच्छे से पढ़ा है तभी आप आंसर कर पाएंगे। तो चलिए, इसमें ये कोई क्विज टाइप में नहीं है, भले ही एमसीक्यू है आपके, लेकिन आंसर्स मैं ही आपको बताऊंगी और साथ-साथ जो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बताई जाएगी उनको भी आप सभी ध्यान से सुनेंगे। ओके, लेट्स बिगिन नाउ। लेकिन उससे पहले अगर कोई बच्चा नया है चैनल पर, वीडियो के नीचे देखिए राइट साइड में रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, इधर उस पर टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो that next time जो कोई वीडियो आपकी क्लास की आए आप उसको मिस ना करें। सो, चलिए सबसे पहले the talkative barber के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लेते हैं और बहुत डिटेल में मैं नहीं कराऊंगी, सारे चैप्टर्स के टेन टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, because अगर वैसे भी I think six around chapters है तो सिक्सटी क्वेश्चंस बन जाएंगे, उससे ज़्यादा अगर करेंगे तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाएगी।
ओके, वैसे भी ये रिवीजन है, कोई प्रॉपर अगर आपको चैप्टर समझना है तो फिर आप इसकी वर्कशीट्स एंड क्विजेज वगैरह देख लेना। The barber lived in the city of, barber जो है वो किस, कौन से शहर में रहता था? राजगढ़, काशगर या फिर हशनगर। तो वो रहता था सिटी ऑफ काशगर, यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट है। शहर का नाम आप याद रखना, ये पूछा जा सकता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who is a big chatterbox? बहुत बड़ा चैटर बॉक्स कौन था? बार्बर खुद, बार्बर्स ब्रदर या फिर सुल्तान? तो बार्बर चैटर बॉक्स था as per chapter. Although barber ये कहता है कि आप तो मेरे भाइयों को जानते नहीं हैं, वो मुझसे ज़्यादा बड़े चैटर बॉक्स हैं, लेकिन ऐसा कुछ चैप्टर में बताया नहीं है, उसके कहने पे हम जाएंगे नहीं। हमने जो स्टोरी में देखा जो चैटर बॉक्स था वो था बार्बर, तो यहाँ पर अगर ये क्वेश्चन आता है बार्बर ही टिक करेंगे। लेकिन अगर इसमें पूछा जाता है, लेकिन इसमें अगर पूछा जाए आपसे कि एज पर बार्बर, बार्बर के अकॉर्डिंग बड़ा चैटर बॉक्स कौन था, तो फिर वो उसका भाई था। Who wanted to shave his head, कौन जो है हेड शेव कराना चाहता था अपना? Sultan, minister of Sultan court या फिर दोनों, सुल्तान या फिर उसका मिनिस्टर मंत्री या फिर दोनों ही। तो हेड शेव कराना चाह रहा था Sultan. How many brothers did the barber have? Important question. Barber के कितने भाई थे? फोर, फाइव या फिर सिक्स? तो उसके थे छः भाई, और छः के छः में कोई ना कोई प्रॉब्लम थी, किसी की एक आंख नहीं थी, कोई ऊंचा सुनता था, कोई ज़्यादा बोलता था, है ना। तो उसको थोड़ा सा आप देख लेना। बाकी सिक्स ब्रदर थे, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में definitely. What was the important affair the Sultan had at noon? शाम को कौन सा एक इंपॉर्टेंट अफेयर था सुल्तान जिसमें जाने वाला था, जिसकी वजह से वो चाहता, चाह रहा था कि काम जो है वो शेविंग का वो थोड़ा जल्दी हो जाए। आपके ऑप्शन हैं Sultan was going to attend a wedding, कोई शादी उसको अटेंड करने जाना था, या फिर Sultan was going to attend a meeting, एक मीटिंग को अटेंड करने जाना था, या फिर he was giving feast to his friends, वो अपने दोस्तों को फीस्ट भोजन पे बुलाया था, उसने खाने पे बुलाया था। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। उसने अपने फ्रेंड्स को जो है ग्रैंड फीस्ट था जिस पे बुलाया हुआ था, उसकी वजह से वो थोड़ा जल्दी में भी था। Synonym of sweet dishes, sweet dish किसे कहते हैं? डेजर्ट को बोलते हैं, तो आप जानते होंगे, लेकिन डेजर्ट की स्पेलिंग पता होनी चाहिए। D E S E R T, D E double S E R T, D E S E A R T. तो डेजर्ट की स्पेलिंग होती है D E double S E R T. ये वाला जो डेजर्ट है इसका मतलब होता है रेगिस्तान, इसका मतलब है कोई मीठी चीज़। The opposite of believe, believe chapter में यूज हुआ है, बिलीव का ऑपोजिट क्या होगा? डिसबिलीव, अनबिलीव, इमबिलीव। आप जानते हैं काफ़ी सारे वर्ड्स ऐसे हैं जिसके पीछे डिस, इम या अन लगा के आप ऑपोजिट बना देते हैं, तो बिलीव का ऑपोजिट होता है डिसबिलीव। ऑप्शन आपका यहाँ पर ए करेक्ट है। What was the barber ready to leave Sultan without shaving? क्या बार्बर बिना शेव किए सुल्तान को छोड़ने के लिए तैयार था? आंसर है एब्सोल्युटली नो। उसने कहा था बुलाया आपने है मुझे और मैं अपना काम कंप्लीट करके ही जाऊंगा, और ना वो काम कंप्लीट कर रहा था, बातें करने में ही बिजी था।
तो सुल्तान को नहीं समझ आ रहा था क्या करूँ, ना छोड़ के जाने को तैयार है ना करने को तैयार है। This story is taken from the book name. Again an important question, ये जो स्टोरी है ये कौन सी बुक से ली गई है? आपके ऑप्शंस हैं पंचतंत्र, गुलिवर्स ट्रैवल या फिर अरेबियन नाइट्स। तो ये ली गई है आपके ऑप्शन सी यानी कि अरेबियन नाइट्स से। The moral of the story is, इस कहानी का मोरल क्या है? We should talk a lot, हमें बहुत ज़्यादा बोलना चाहिए। We should not remain very quiet, हमें बहुत शांत नहीं रहना चाहिए। We should speak only when necessary, तो डेफिनेटली तभी बोलना चाहिए जबकि ज़रूरी हो। चलिए नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं फिर हम। So next is a poem Topsy Turvy Land. Topsy turvy मतलब होता है उल्टा पुल्टा बिल्कुल। What is the meaning of the word topsy turvy? Topsy turvy का क्या मतलब है? नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा, अपसाइड डाउन, उल्टा उल्टा सीधा, या फिर ऑर्गेनाइज्ड, बिल्कुल सही तरीके से ऑर्गेनाइज्ड चीज़ें अपनी जगह। तो करेक्ट आंसर है अपसाइड डाउन, ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। Who is the poet of this poem? इस पोएम के पोएट कौन है? एलिन फिशर, रेचल फील्ड या फिर एच ई विल्किंसन। तो ये लिखी है एलिन फिशर ने, जितनी भी, sorry not Eileen Fisher, H E Wilkinson. तो जितनी भी आपकी जितने भी पोएम्स हैं उनके जो पोएट है उनका नाम आप ज़रूर याद कर लेना, क्योंकि वहाँ से एक क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में बन सकता है। तो इसमें आपका ऑप्शन सी करेक्ट है, H E Wilkinson, Topsy Turvy Land जो पोएम है आपकी उसके पोएट है। Where do buses run in Topsy Turvy Land? Topsy Turvy Land में बसेस कहाँ पर रन करती है? लैंड, एयर या फिर वाटर? लैंड पे तो नॉर्मल जो है लैंड उस पर ही करती है। टॉप्सी टर्व एयर में तो बस कर नहीं सकती। टॉप्सी टर्वी लैंड में जो बसेस हैं वो पानी के ऊपर चलती है और बोट्स जो हैं वो लैंड के ऊपर चलती हैं। When do children go to school in Topsy Turvy Land? Topsy Turvy Land में बच्चे स्कूल कब जाते हैं? नाइट, आफ्टरनून या फिर मॉर्निंग? तो वो जाते हैं नाइट में, रात को। मॉर्निंग और आफ्टरनून में तो नॉर्मल उसमें भी जाते हैं, मॉर्निंग में सभी जाते हैं, आफ्टरनून में जो सेकंड जिन स्कूल्स में दो शिफ्ट्स होती हैं वहाँ के बच्चे आफ्टरनून में जाते हैं। लेकिन टॉप्सी टर्वी लैंड है वहाँ पर सब उल्टा पुल्टा ही होगा, तो वहाँ के बच्चे रात में स्कूल जाते हैं। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। Which of the following word rhyme with the word pleasure? Pleasure के साथ कौन सा वर्ड में से राइम करेगा? अब देखो सारे जो वर्ड्स हैं वो यू आर ई पर ही एंड हो रहे हैं, प्लेजर, लेकिन अलग तरीके से प्रोनाउंस होंगे। ये है अश्योर, मेजर, ये है प्रेशर। तो प्लेजर के साथ राइम हो रहा है मेजर, ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। Where do people wear their hats in our land? हमारी लैंड के ऊपर लोग हैट्स कहाँ पर पहनते हैं? हैंड के ऊपर, फीट के ऊपर या फिर हेड के ऊपर? तो हमारी लैंड पे पहनते हैं हेड के ऊपर, टॉप्सी टर्वी लैंड में पहनते हैं फीट के ऊपर। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से बनता है, जिन स्कूल्स में अगर ये चैप्टर आ रहा है और एग्ज़ाम आपका रिटर्न होगा, वहाँ पे ये क्वेश्चन जनरली क्रिएटिव राइटिंग में आता है कि डिफरेंस लिखिए एटलीस्ट फाइव टॉप्सी टर्वी लैंड में और in our land. I think ये क्वेश्चन मैं करा भी चुकी हूँ आपको। वहाँ पर क्या चीज़ें होती हैं और आपकी लैंड पे क्या चीज़ें होती हैं, क्या डिफरेंसेस हैं। जैसे कैप का बताया कि वहाँ पे लोग पैरों में पहनते हैं, in our land we wear hat on our head, बच्चे रात में स्कूल जाते हैं, यहाँ पर दिन में जाते हैं, बोट कहाँ चलती है, बसेस कहाँ चलती है, लोग किसके लिए पैसे देते हैं, है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इनको आप देख लीजिएगा। फाइव डिफरेंसेस आपसे पूछे जा सकते हैं राइटिंग वाले क्वेश्चन में। खैर इसमें आपका ऑप्शन सी करेक्ट है।
Which of the following word means thankful? इनमें से किसका वर्ड थैंकफुल है? Welcome, gratitude या फिर ग्रेटनेस। तो ग्रैटिट्यूड का मतलब होता है to be thankful to someone. Welcome तो आप जानते हैं कि when you say someone thank you तो आप कहते हैं कि हाँ आपका स्वागत है, अगली बार भी हम हेल्प के लिए रेडी रहेंगे। ग्रेटनेस मतलब कोई ग्रेट महानता एक तरीके से, ग्रैटिट्यूड यानी कि thankful. Where do boats travel in our land? हमारे लैंड पे बोट्स कहाँ ट्रैवल करती है? वाटर में, तो आप जानते हैं। और वहाँ पर कहाँ करती है? टॉपसी टर्वी लैंड में करती है, वो स्ट्रीट के ऊपर। Where should we throw away the trash? Trash हमें कूड़ा कहाँ पर फेंकना चाहिए? पार्क में, डस्टबिन में या फिर कहीं भी अपने घर में? तो ऑप्शन बी करेक्ट है, in the dustbin. What do you mean by pleasure? Pleasure से मतलब क्या है? ये चैप्टर आप, ये चैप्टर में पोएम में यूज़ हुआ है word feeling of enjoyment, sure या फिर फीलिंग ऑफ सैडनेस। तो फीलिंग ऑफ एंजॉयमेंट, प्लेजर, खुशी एक तरीके से, ये आपको वर्ड मीनिंग में भी दिया हुआ है आपके चैप्टर के एंड में, तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए करेक्ट होगा। सो that's all, ये थे इसके 10 important question. Now let's move to the next chapter. Okay, so next chapter is Gulliver's Travel. पहला क्वेश्चन है इसमें आपका, the monster came to the field to. जो मॉन्स्टर फील्ड में आया था, जब गुलिवर वहाँ पर खो जाता है और वो देखता है, वो क्या करने आया था? सर्च गुलिवर, गुलिवर को ढूँढने आया था। सो the corn, corn को सो करने, बोने के लिए आया था, या फिर रीप the corn, corn को रीप करने के लिए, काटने के लिए आया था। तो वो कॉर्न को रीप करने के लिए आया था। ऑप्शन आपका सी करेक्ट है, उसके हाथ में एक इंस्ट्रूमेंट भी था उसको रीप करने के लिए। गुलिवर वॉज अ, गुलिवर क्या था? एक सेलर, फार्मर या फिर सिंगर? वो था सेलर। सेलर होते हैं जो कि शिप्स में सेल करते हैं, नई नई जगहों को डिस्कवर करते हैं। The captain sent the crew members for, captain ने क्रू मेंबर्स को किसके लिए भेजा? रेस्ट करने के लिए, जाओ रेस्ट कर लो, जाओ खाना ढूंढ के लाओ, या फिर जाओ वाटर ढूंढ के लाओ। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट है, पानी लेने के लिए भेजा था, क्योंकि पानी उन्हें, अब ये नहीं कहेंगे आपकी पानी में तो वो चल ही रहे हैं, वो क्यों नहीं पी लेते। आप जानते हैं सी वाटर आप पी नहीं सकते, वो बहुत ही ज़्यादा सॉल्टी होता है, तो पानी कहीं फ्रेश वाटर मिल जाए वो ढूँढने के लिए भेजा था। बट वहाँ पर फिर एक जायंट आ गया, सभी लोग वापस आ गए और गुलिवर वहाँ पर फंस गया था। When a person tells the story of his life in his own words, it is called. जब कोई आदमी अपने खुद की कहानी बताता है अपने शब्दों में, जैसे गुलिवर बता रहा है मैं वहाँ पर फंस गया, कहानी ऐसे तो नहीं है एक गुलिवर था वो वहाँ पर गया था, एक सेलर था, नहीं, वो खुद की लाइफ स्टोरी बता रहा है, तो उसे क्या कहते हैं? बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी या फिर फिक्शन। तो ये देखिए इंग्लिश में आपको पता होना चाहिए, जब आप खुद की कहानी लिखते हैं उसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, जब आप किसी और की सच्ची कहानी लिखते हैं उसे बायोग्राफी कहते हैं, और फिक्शन होता है जब कोई आप मनगढ़ंत कोई बात बना बताते हैं, मतलब कहानी मन, अपनी मर्जी से बनाते हैं, उसे फिक्शन कहते हैं। तो तीनों चीज़ें पता होनी चाहिए आपको। Where did the farmer's wife, sorry, what did the farmer's wife give Gulliver for dinner? Farmer की वाइफ ने गुलिवर को डिनर के लिए क्या दिया? ब्रेड, मिल्क या फिर सी पॉरेज। इसमें आपका ऑप्शन सी करेक्ट है, पॉरेज दिया था, पॉरेज यानी कि दलिया।
Next question is which pet was there in farmer's home? Farmer के घर में कौन सा पेट था, कैट, डॉग या फिर गोट? तो वो थी कैट, जो एक बुल जितनी बड़ी बताई गई है, जितना हमारे यहाँ पे एक बैल होता है उतनी बड़ी वहाँ की उनकी कैट थी, जिससे ये डर भी जाता है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। The writer of Gulliver's Travel is, Gulliver Travel जो ये स्टोरी है पूरा एक्चुअली एक नॉवल है, आपको एक छोटा सा इसका पार्ट दिया हुआ है, वो किसने लिखी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके ऑप्शंस हैं डैनियल डूफे, वॉशिंगटन इरविन या फिर जॉनथन स्विफ्ट। तो ये लिखी है ऑप्शन सी जॉनथन स्विफ्ट ने। और थोड़ा सा डेट अगर बहुत टाइम पहले लिखी गई थी, डेट वैसे याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ईयर नाइन सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, यानी कि ऑलमोस्ट लगा लीजिए आज से थ्री हंड्रेड ईयर्स बिफोर, तीन सौ साल पहले इन्होंने लिखी थी। मतलब इस टाइम इस बुक का फर्स्ट एडिशन आया था, उसके बाद बहुत सारे चेंजेस हुए, कई लैंग्वेज में ये जो है वो कन्वर्ट की गई, ट्रांसलेट की गई and all. The man were chased by, जो आदमी थे, जो सेलर थे इसके साथ जो गए थे, उनको कौन चेज कर रहा था? चेज करना मतलब होता है पीछा करना किसी का। अ ह्यूज क्रीचर, एक बड़ा सा क्रीचर, अ घोस्ट या फिर कोई भूत था, या फिर एक वाइल्ड एनिमल, कोई वाइल्ड एनिमल था। तो वो था एक बड़ा सा क्रीचर। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है, जो कि एक्चुअली में एक ह्यूमन बीइंग होगा क्योंकि वो बहुत ही बड़ा था, तो इसलिए उसको क्रीचर कहा गया। क्रीचर मतलब होता है जानवर, एक बड़ा जानवर, एक big creature, huge creature, huge मतलब बड़ा, उनका पीछा कर रहा था। The farmer's wife covered Gulliver with a, farmer की वाइफ ने गुलिवर को किससे कवर किया? बेडशीट से, हैंकरचीफ से या फिर टॉवल से? तो उसने कवर किया था हैंकरचीफ से। उनका हैंकी, हैंकी यानी कि रुमाल जो था वो भी उसके लिए एक, अ, ब्लैंकेट जितना, एक चद्दर जितना बड़ा था। ओके, बेडशीट तो बहुत ही बड़ी होगी, टॉवल भी उससे बड़ा ही होगा। What did the monster carry in their hand? Monster अपने हाथ में क्या लेके आ रहे थे? रीपिंग हुक, रीपिंग होते कटाई के लिए जो हुक होता है, दराती जिसे आप बोलते हैं, एक कुल्हाड़ी या फिर स्वॉर्ड, स्वॉर्ड यानी कि, अ, तलवार। हम्म, तो उनके हाथ में था रीपिंग हुक, क्योंकि डेफिनेटली वो रीप करने के लिए आ रहे थे जो कौन है उसको। तो ये है इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, होपफुली आपको समझ में आ गए होंगे। Now let's move to the next chapter. So next है आपकी पोएम है नोबडीज फ्रेंड। पहला क्वेश्चन तो एज ऑलवेज आपका यही बनेगा कि who is the poetess of the poem. Poetess है यानी कि लेडी पोएट है, एच ई विल्किंसन, गैलवे किनल या फिर एनिड ब्लाइटन। तो ये है एनिड ब्लाइटन, ऑप्शन आपका सी करेक्ट है, याद रखना। नेक्स्ट जो पोएम है आपकी नोबडीज फ्रेंड, उनकी पोएट है एनिड ब्लाइटन। मैं पिक्चर भी दिखा देती हूँ, ये देखिए, ये है एनिड ब्लाइटन, आपको शायद इससे ज़्यादा अच्छे से याद रहे। The girl in the poem would not let anyone play with her dash. जो लड़की थी आपके पोएम में वो किसी को भी अपने किस चीज़ से खेलने नहीं देती थी, अपनी डॉल से, अपनी टेडी से या फिर अपनी बॉल से। तो ये आपकी जो गर्ल है वो उसके पास डॉल होती है जिससे वो किसी को खेलने नहीं देती है, इसलिए वो किसी की फ्रेंड नहीं होती है। तो ऑप्शन आपका ए करेक्ट है।
Which thing the boy does not want to share in the second stanza. First stanza में एक लड़की है जो किसी को अपनी चीज़ नहीं देती है, सेकंड स्टैंजा में एक बॉय है जो किसी के साथ अपनी चीज़ें शेयर नहीं करता है। तो कौन सी चीज़ है सेकंड स्टैंजा में जो बॉय है वो शेयर नहीं करता? आपके ऑप्शन हैं टॉफ़ी, एप्पल या फिर केक। तो उसके पास टॉफ़ीज़ होती है बहुत सारी जो वो किसी को नहीं देता। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। Which word can not be made from the word tricycle. Tricycle से कौन सा वर्ड इनमें से नहीं बन सकता? R I C E, R I C E ये तो बन सकता है। Trick, T R I C, T R I C K, K क्योंकि इसमें नहीं है पूरे इसमें, इसलिए ट्रिक नहीं बन सकता। ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। ये क्वेश्चन दिया गया क्योंकि ऐसा एक क्वेश्चन एनसीईआरटी के लास्ट में भी है। Complete the word a friend in dash is a friend indeed. क्योंकि फ्रेंड की बात चैप्टर में हुई है तो फ्रेंड के बारे में एक बहुत ही फेमस प्रोवर्ब है, a friend in need is a friend indeed. एक फ्रेंड जो ज़रूरत में काम आए is a friend indeed, वही एक सच्चा दोस्त होता है आपका। ओके, तो अ फ्रेंड इन नीड, ज़रूरत के टाइम का दोस्त ही सबसे अच्छा दोस्त है। ऑप्शन यहाँ पर यानी कि आपका बी करेक्ट है। Identify the suffix in the word careless. Careless में कौन सा सफिक्स लगा है? सफिक्स जो कि बाद में लगता है, तो केयर आपका वर्ड था, लेस लग के केयरलेस बन गया, जो किसी की परवाह ना करे, तो यानी कि लेस इसमें आपका सफिक्स है। Opposite of nobody, nobody is friend, किसी का भी दोस्त नहीं, तो इसका ऑपोजिट होगा एवरीबडी, सबका दोस्त। ऑप्शन बी करेक्ट है। How many characters are in the poem. आपकी पोएम में कितने कैरेक्टर्स हैं, कितने बच्चों की बात हुई है, तीन, चार या फिर दो? तो चैप्टर में बात हुई है, पोएम में बात हुई है तीन बच्चों की। फर्स्ट स्टैंजा में एक गर्ल है जो किसी के साथ चीज़ें शेयर नहीं करती, सेकंड स्टैंजा में एक बॉय है जो किसी के साथ चीज़ें शेयर नहीं करता, थर्ड स्टैंजा में अगेन एक गर्ल है जो कि सबके साथ अपनी चीज़ें शेयर करना चाह रही है, इसलिए वो सबकी फ्रेंड है। What you learn from after reading this poem. इस पोएम को पढ़ने के बाद आपने क्या सीखा? We should not lend our things, हमें अपनी चीज़ें किसी को देनी चाहिए, देनी नहीं चाहिए। We shouldn't make any friend, हमें दोस्ती नहीं बनाने चाहिए, तो चीज़ें नहीं देनी पड़ेगी। We should share our things, हमें चीज़ें शेयर करनी चाहिए। ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी होते हैं आपके अच्छे और बुरे दोनों टाइम के लिए, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी चीज़ें शेयर करें। Choose the correct synonym of the word toffee. Toffee का क्या मतलब है? टॉफ़ी का correct, not synonym, this is plural. Toffee का प्लूरल क्या होगा? टॉफ़ीज, टॉफ़ीज या फिर टॉफ़ीज़। टॉफ़ी में सिंपल एस लगेगा लास्ट में, I S या एस ई ऐसा कुछ नहीं। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। Next question is what edible girl, edibles girl in the last stanza है। लास्ट स्टैंजा की जो गर्ल है वो जो भी उसके पास चीज़ें हैं वो सबके साथ शेयर करना चाह रही है। क्वेश्चन ये है कि उसके पास क्या क्या एडिबल्स हैं। एडिबल मतलब होता है खाने की चीज़ें। स्वीट एप्पल्स और केक है, मिठाई है, एप्पल है, केक है, चॉकलेट, पिज़्ज़ा और ऑरेंज है, या फिर टॉफ़ी, बनानाज एंड बर्गर है। तो जो लास्ट में गर्ल है उसके पास स्वीट्स हैं, मिठाइयाँ हैं, एप्पल है जिसे वो हाफ शेयर करना चाहती है, केक है जिसे भी वो शेयर करना चाहती है। तो ये तीन चीज़ें उसके पास है चैप्टर में, पोएम में, लास्ट में।
नेक्स्ट एक फ्रेज यूज़ हुई है आपके पोएम में, एट एवरी बिट। जो सेकंड उसमें जो बॉय है वो उसके पास कुछ जो चीज़ें हैं, टॉफ़ीज़ हैं, वो उसके किसी के साथ शेयर नहीं करता है। He will eat every bit. Eat every bit का मतलब होता है एट it all, सारी सभी एक एक बिट खा लेना, एक एक पीस उसका खा लेना। तो that's all, ये थे इसके important question answers. Now let's move to the next chapter. Next chapter is the little bully. Bully मतलब होता है एक पर्सन जो कि हैबिचुअली कोई दूसरा जो पर्सन है जिसे वो अपने से वीकर या स्मॉलर समझता है, उनके साथ क्रूअल होता है, उनको इंसल्ट करता है, उनको चोट पहुंचाता है, तो ऐसा जो पर्सन है उसको हम लोग बुली कहते हैं। तो चैप्टर एक लिटिल बुली, एक छोटे से बच्चे के बारे में है जो कि बुली करता है अपने क्लास के बाकी स्टूडेंट्स को। चलिए, हरी नाम है उसका। पहला क्वेश्चन है आपका, what did Hari loves to do the most. Hari को सबसे ज़्यादा कौन सा काम करना पसंद था? पुशिंग, धक्का देना, पिंचिंग, किसी को चूटी काटना, या फिर फाइटिंग। तो सबसे ज़्यादा उसको पसंद था पिंच करना। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी करेक्ट है, जिसको उसको फिर लास्ट में जो आपका क्रैब है, केकड़ा जो है, वो पिंच करता है और बताता है कि एक्चुअल में पिंच करने से कितना दर्द होता है। What is the meaning of the phrase black and blue? Black and blue का क्या मतलब है? ब्लैक एंड ब्लू हो जाना, काला और नीला हो जाना। Hari had a black and blue shirt, Hari के पास ब्लैक ब्लू शर्ट थी। Hari fell down in pain, Hari जो है वो पेन से नीचे, सॉरी दर्द हो रहा था वो नीचे गिरने की वजह से। There was bruises on his body, तो करेक्ट ऑप्शन है सी, ब्लैक एंड ब्लू हो जाना मतलब बॉडी पर ब्रूजेज आ जाना, ब्रूजेज चोट के जो निशान होते हैं आपके वो। Where did the class go for picnic? Class picnic के लिए कहाँ गई थी? To the sea side, to a fort या फिर टू अ टेम्पल। वो गई थी एक सी साइड पर। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है, जहाँ पर सभी बच्चे इंजॉय कर रहे थे, रेत के ऊपर, अ, खेल रहे थे। लेकिन हरि का कोई, क्योंकि कोई फ्रेंड नहीं था, क्योंकि वो सबको बुली करता था, पिंच करता था, इसलिए वो अकेला था। Which cake Hari had in his lunch box? Hari के पास कौन सा केक था उसके लंच बॉक्स में? मैंगो केक, पाइनएप्पल केक या फिर जिंजर केक? उसके लंच बॉक्स में जिंजर केक था। ऑप्शन आपका सी करेक्ट है यहाँ पर। Which of the following action would make a friendly person? इनमें से कौन सा एक्शन आपको एक फ्रेंडली पर्सन बनाता है? ये आपको एनसीईआरटी में लास्ट में कुछ चीज़ें दी भी हुई है कि किन से आप फ्रेंडली बनेंगे, किन से एनिमिटी आएगी। रिस्पेक्टिंग अदर पीपल, आप दूसरों की रिस्पेक्ट करते हैं। Eating a small child tiffin, एक छोटे बच्चे का टिफिन खा लेते हैं। कॉलिंग पीपल रूड नेम्स, किसी को रूड नेम से नाम चिढ़ा के बुलाते हैं। तो इन दोनों से आप कभी किसी के दोस्त नहीं बन सकते। अगर आप दूसरों की रिस्पेक्ट कर, रिस्पेक्ट करते हैं तो डेफिनेटली लोग आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपसे दोस्ती करेंगे। Who is the little bully in the chapter? Chapter में बुली कौन था? रोहन, सोहन, हरी। ये तो आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन सी हरी था। Choose the word which means rough and deep sounding. Rough और डीप साउंड करने के लिए कौन सा वर्ड यूज हुआ है चैप्टर में? होर्स, ब्रूज या फिर हॉरिड। तो ये वर्ड है होर्स। होर्स साउंड कौन कर रहा था? जो क्रैब था, जब हरी जाके बैठता है सी साइड पर अलग से, तो उसको होर्स एक बहुत ही रफ और बहुत ही, अ, कानों को चुभने वाली साउंड आती है जो कि वो क्रैब कर रहा होता है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। I shall not pinch any one any more, अब मैं किसी को अब पिंच नहीं करूँगा। शैलंट मीन, शैंट का क्या मतलब है यहाँ पे? शैल, शैल नॉट या फिर will not. शैल का फुल फॉर्म है shall not. Opposite of punish, punish करने का ऑपोजिट क्या है? किसी को पनिशमेंट देना और किसी को रिवॉर्ड देना, तारीफ करना उसकी। How many jam sandwiches were there in Hari's lunch box? Hari के लंच बॉक्स में कितने जैम सैंडविचेस थे? तो उसकी मदर ने बड़ा ही अच्छा लंच बॉक्स पैक किया था और उसमें सिक्स सैंडविचेस थे। डेफिनेटली मदर को लगा होगा, क्योंकि जब आप कहीं पिकनिक पे जाते हैं फ्रेंड्स आपके साथ होते हैं, साथ में खाते हैं, तो इसलिए थोड़ा एक्स्ट्रा पैक किया था, लेकिन उसका कोई फ्रेंड नहीं था तो वो अकेला ही बैठ के खा रहा था। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका बी करेक्ट है। ये थे आपके क्वेश्चंस। चलिए now let's move to the next chapter. ये आपका लास्ट चैप्टर होगा, sing a song of people. So the very first question is underground passage is called. Underground passage किसे कहते हैं? ब्रिज को, सबवे को या फिर जेब्रा क्रॉसिंग को? जीब्रा क्रॉसिंग को। देखो तीनों ही रोड को क्रॉस करने के लिए बनाए जाते हैं। ब्रिज होता है रोड के ऊपर से जो बनता है, सबवे होता है रोड के नीचे से जो बनता है, जीब्रा क्रॉसिंग होता है रोड के ऊपर जो निशान होता है जहाँ से लोग क्रॉस करते हैं। तो कहने का मतलब है हैवी ट्रैफिक की वजह से ही तीनों बनाए जाते हैं, bridge, subway and zebra crossing. लेकिन अंडरग्राउंड पैसेज को हम लोग सबवे कहते हैं। ऑप्शन यहाँ पे आपका बी करेक्ट है। The poem describes life in, ये जो पोएम है इसमें कहाँ की लाइफ के बारे में बात हुई है? विलेजेस, सिटीज़ या फिर माउंटेन्स। तो आप जानते हैं पोएम में किस बारे में बात हुई है कि कितने बिजी लोग हैं, आप उनको देखते हैं, मिलते हैं, लेकिन जानते नहीं हैं, है ना। सभी लोग, कोई कुछ काम कर रहा है, कोई कुछ, आपको बड़े ही अननोन फेसेस मिलते हैं। तो यानी कि कहाँ की बात हुई है, कहाँ के, कहाँ पर ऐसा देखने को मिलता है, ऐसा सिटीज़ में देखने को मिलता है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट है यहाँ पर। Which mean of transport is not mention in the poem? Poem में कौन सा मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट मेंशन नहीं किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं बस, टैक्सी या फिर ट्रेन। बस मेंशन की गई है, टैक्सी भी मेंशन की गई है। टैक्सी में लोग ऐसा लगता है कि गोल गोल वहीं पर घूम रहे हैं क्योंकि एक ही जैसी टैक्सीज आपको बार बार दिखती है। बसेज में भी लोग जो है बताए गए हैं कि किस तरीके से अननोन रहते हैं, लेकिन ट्रेन में ट्रेन का जिक्र नहीं किया गया है। ऑल्दो ट्रेन में भी आपको लोग मिलते ज़रूर है, लेकिन पोएम में उसकी बात नहीं है। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका सी करेक्ट है। Which word can substitute the word elevator? Elevator का मतलब एक तरीके से आपसे पूछा गया, स्टेयरकेस, लिफ्ट या फिर हैवी। तो एलिवेटर का मतलब होता है लिफ्ट। स्टेयरकेस नहीं समझना है, कई लोग सोचते हैं कि जो अपने आप चलने वाली जो स्टेयर्स होती है उनको एलिवेटर कहते हैं, उनको एस्केलेटर कहते हैं। ये मैं आपको चैप्टर में भी बहुत अच्छे से बता चुकी हूँ। तो यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन सॉरी बी करेक्ट है, लिफ्ट को एलिवेटर कहा जाता है। Choose correct statement about about people in crowd. Crowd में जो लोग रहते हैं उनके बारे में करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? We see and know them, हम उन्हें देखते हैं और जानते हैं। We see but never know them, हम देखते हैं बट कभी जानते नहीं हैं। We know but never see them, हम उन्हें जानते हैं बट कभी देखते नहीं हैं। तो भीड़ में जो लोग रहते हैं आप उनको सिर्फ देखते हैं काम करते हुए, बिजी है सब इधर उधर जाते हुए, लेकिन आप उनमें से किसी को जानते नहीं हैं। ऑप्शन आपका बी करेक्ट होगा यहाँ पर।
नेक्स्ट तो वही आपका एक ही क्वेश्चन, पोएट का नाम बताना है आपको, sing a song of people. Lois Labunski, Lois Labunski नाम है, करेक्ट स्पेलिंग है L O I S Lois M L B N S K I, Lois Labunski. तो नाम याद रखना तीनों के जो पोएट है आपकी, ये जो पोएम है sing a song of people, ये लिखी है लोइस लबिंस्की ने। Choose the synonym of ill tempered. Ill tempered तो वर्ड यूज़ नहीं हुआ, लेकिन ग्रम्पी वर्ड ज़रूर यूज़ हुआ है कि जो लोग हैं आपको जो भीड़ में दिखते हैं, कुछ हैप्पी होते हैं, कुछ स्माइलिंग होते हैं, लेकिन कुछ ग्रम्पी भी होते हैं। ग्रम्पी मतलब इल टेम्पर्ड, जो थोड़े गुस्से में दिखते हैं आपको, तो यानी कि ग्रम्पी मतलब इल टेम्पर्ड या फिर इल टेम्पर्ड का सिनोनिम जो है वो ग्रम्पी होगा। ऑप्शन सी करेक्ट होगा आपका। Next is how people are riding in taxi. लोग टैक्सी में कैसे राइड कर रहे हैं, up and down, back and front या फिर राउंड एंड राउंड। तो पोएम में जो यूज़ हुआ है वर्ड कि people are riding taxi round and round, कि ऐसा लग रहा है कि पूरे शहर में लोग गोल गोल ही घूमे जा रहे हैं टैक्सीज, क्योंकि ऑलमोस्ट एक जैसी लगती है देखने में। आप अगर रोड पे खड़े हो तो लगेगा अभी तो ये गई थी फिर वापस आ गई, लग रहा है यहीं पे ही गोल गोल घूम रही है। तो टैक्सी कैसे घूमती है, round and round. Option C correct है। एज पर पोएम है ये, ऐसा नहीं है कि टैक्सी वो वहीं पे घूमती रहती है। Where do all, where do you find these very busy people, कहाँ पे आपको ये इतने बिजी लोग मिलते हैं? हॉस्पिटल में, लाइब्रेरी में या फिर मार्केट में। हॉस्पिटल में लोग काम से ही जाते हैं, लाइब्रेरी में पढ़ने के लिए जाते हैं, बहुत भीड़ नहीं होती, लेकिन मार्केट में आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे अलग-अलग काम से जो आते हैं और बहुत भीड़ भी दिखती है। ऑप्शन आपका यहाँ पर सी करेक्ट है। मार्केट, रेलवे स्टेशन, आपके जो बस स्टैंड्स होते हैं, यहाँ पे इस तरीके के लोग जैसे कि पोएम में मेंशनड है आपको मिलते हैं। Next is elevator goes dash and dash. Elevator कैसे जाता है, left and right, up and down या फिर राउंड एंड राउंड। तो एलिवेटर की जो मूवमेंट है वो है अप एंड डाउन, ऊपर और नीचे जाती है। लिफ्ट आपने देखा होगा लोगों को ऊपर और नीचे ले जाने के ही काम में वो आती भी है। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये थे आपके ऑल सिक्स चैप्टर्स के question answers. Again I am saying सारे क्वेश्चंस नहीं मैंने कराए हैं, दस दस क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट सभी चैप्टर से ले लिए हैं। होपफुली चैप्टर एक बार क्विकली रिवाइज हो गया होगा आपको, और कोई क्वेश्चन आएगा तो आप जल्दी से आंसर भी कर देंगे। इसके नेक्स्ट जो वीडियो आएगी आपकी वो ग्रामर की होगी। So thank you so much for watching and wait for next videos to come.